आ, हमारे पास डेटा बहुत सारा है और खबरों के दम पर भी जबरदस्त एक्शन देखने को मिलेगा। आशीष हमारे साथ पूरी डिटेल्स लेकर जुड़ चुके हैं। आशीष, मॉर्निंग। पहले तो बताइए कि नतीजे कौन से आए हैं और हाईलाइट्स क्या हैं?
गुड मॉर्निंग नेहा। देखिए, सबसे पहले ITC यहाँ पर सबकी नजर रहेंगी। नतीजे अगर आप देखें तो ऑपरेशनल तौर पर अनुमान से थोड़े से कमजोर साइड पर ही देखने को मिल रहा है, जहां पर अगर आप देखें तो जो एबिटा का एस्टिमेट था छह हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़ था, इसके मुकाबले छह हज़ार दो सौ छियानवे करोड़ का आंकड़ा यहाँ पर देखने को मिला है। सिमिलरली अगर आप देखें तो मार्जिन अड़तीस परसेंट के एक्सपेक्टेड थे, सैंतीस परसेंट के मार्जिन कंपनी ने रिपोर्ट किए और मुनाफे की बात करें तो चार हज़ार नौ सौ सत्रह करोड़ का आंकड़ा है, लेकिन बाजार अनुमान लगा रहा था कि पाँच हज़ार बीस करोड़ के आसपास का आंकड़ा है। यानी अगर आप देखें तो वॉल्यूम ग्रोथ भी जो थी वो दो से लेकर तीन प्रतिशत के आसपास सिगरेट में एक्सपेक्टेड थी, लेकिन दो परसेंट की वॉल्यूम्स रिपोर्ट हुई हैं। ऑपरेशनल तौर पर कमजोर नतीजे माने जाएंगे। लेकिन Tata Motors यहाँ पर आप खास ध्यान रख के चल सकते हैं, क्योंकि ओवरऑल अगर आप देखें तो नंबर्स बढ़िया लग रहे हैं। खासतौर पर अगर आप देखें तो रेवेन्यू यहाँ पर छः प्रतिशत का इजाफा है और ऑलमोस्ट एज पर एस्टिमेट्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। और एडजस्टेड बेसिस पर अगर आप देखें तो जो कामकाजी मुनाफा है, यानी जिसे एबिटा कहते हैं, पंद्रह हज़ार पिचहत्तर करोड़ के आसपास एक्सपेक्ट करके चल रहा था बाजार और पंद्रह हज़ार पाँच सौ नौ करोड़, यानी यहाँ पर अगर आप देखें तो बेटर देन एस्टिमेट्स यहाँ पर ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस है। सिमिलरली अगर आप देखें तो मार्जिन थर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट बाजार अनुमान लगाकर चल रहा था, फोर्टीन पॉइंट फोर परसेंट आए। और मुनाफे के आंकड़े की बात करें तो पाँच हज़ार पैंतीस करोड़ एस्टिमेट था, इसके मुकाबले पाँच हज़ार दो सौ सैंतालीस करोड़ का आंकड़ा यहाँ पर आया। नंबर्स अबाव एस्टिमेट्स हैं। कैश मार्केट के कुछ रिजल्ट्स की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले अगर आप देखें तो रेलटेल कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यहाँ पर आप नज़र रखेंगे, क्योंकि जो टोटल रेवेन्यू है इसमें उन्नीस परसेंट का इजाफा देखने को मिला है, कामकाजी मुनाफा चौदह परसेंट बढ़ा है। मार्जिन्स की बात करें तो थोड़ा सा डिप है, नाइनटीन पॉइंट फोर परसेंट से घटकर एटीन पॉइंट फाइव परसेंट के एबिटा मार्जिन्स आपको देखने को मिले हैं। मुनाफे में देखें तो छब्बीस परसेंट की बढ़त है, हालांकि अदर इनकम यहाँ पर भी उन्नीस करोड़ का सहारा देखने को मिला है। लेकिन GHCL Textile ये स्टॉक आपके रडार पर जरूर रहना चाहिए। नतीजे बहुत बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आ रहे हैं। खासतौर पर अगर आप देखें तो जो मुनाफे का आंकड़ा है यहाँ पर थ्री टाइम्स की बढ़त देखने को मिली है। जो मुनाफा पिछले साल केवल चार करोड़ था, ये बढ़कर हो गया बारह करोड़। मार्जिन्स की बात करें तो छः परसेंट से बढ़कर दस परसेंट, कामकाजी मुनाफा अठहत्तर परसेंट और रेवेन्यू में दस परसेंट का बड़ा इजाफा है। यहाँ पर खास फोकस रखेंगे। Kalyan Jewellers यहाँ पर नजर रखेंगे, क्योंकि बिक्री के लिहाज से तो क्वार्टर अच्छा रहा है, साढ़े छब्बीस परसेंट की बढ़त आपको टॉप लाइन में नजर आई है। कामकाजी मुनाफे की बात करें तो सोलह परसेंट का इजाफा है, लेकिन मार्जिन यहाँ पर थोड़ा सा डेंट है, सेवन पॉइंट फोर परसेंट से घटकर सिक्स पॉइंट एट परसेंट के एबिटा मार्जिन कंपनी ने रिपोर्ट किए। ओवरऑल अगर आप देखें तो मुनाफे में भी चौबीस परसेंट की हेल्दी बढ़त है, एक सौ चवालीस करोड़ से बढ़कर एक सौ अठहत्तर करोड़।
सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक काफ़ी बीटन डाउन स्टॉक है, लेकिन नतीजे अब थोड़े से अच्छे साइड पर देखने को मिल रहे हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि जो नेट इंटरेस्ट इनकम है यहाँ पर पिछले साल के मुकाबले तीस परसेंट का इजाफा है। प्रोविजनिंग साल दर साल अगर आप देखें तो तीन परसेंट की गिरावट यहाँ पर देखने को मिली है और प्रोविजनिंग को देखने का अच्छा तरीका होता है क्वार्टर क्वार्टर सीक्वेंशियली, यहाँ पर भी अगर आप देखें तो दस परसेंट की गिरावट है। मुनाफे की बात करें तो छियालीस परसेंट की बढ़त देखने को मिली है और जीएनपीए और एनएनपीए दोनों एसेट क्वालिटी के जो पैरामीटर्स हैं यहाँ पर आपको हल्का सुधार देखने को मिला है। त्रिवेणी इंजीनियरिंग स्टॉक में काफ़ी बड़ा रन अप आया, लेकिन नतीजे थोड़े से सपोर्टिव नहीं नजर आ रहे हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि सिर्फ एक रेवेन्यू यानी टॉप लाइन ऐसी है जहां पर सात प्रतिशत का इजाफा है। कामकाजी मुनाफे में इकतीस परसेंट का डेंट है, मार्जिन घटे हैं एट पॉइंट सेवन परसेंट से घटकर फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट और ओवरऑल मुनाफे की बात करें तो अड़सठ करोड़ से घटकर करीब करीब इकतीस करोड़ यानी चौवन परसेंट की गिरावट यहाँ पर आपको देखने को मिली है। गोदरेज एग्रोवेट यहाँ पर भी आप नजर रख के सक, चल सकते हैं। नतीजे तो नहीं है लेकिन इनकी एक सब्सिडरी है जहाँ पर इन्होंने हिस्सेदारी बढ़ाई है, तो यहाँ पर भी फोकस रहेगा।
ओके, बहुत सारे नंबर्स निकल कर आए हैं, मार्केट उस पर रिएक्ट करेगा। आशीष, ये भी बता दीजिए कि खबरों के दम पर कहाँ कहाँ एक्शन है।
खबरों के दम पर खासतौर पर अगर आप देखें तो आपको फोकस करना चाहिए एक तो नतीजे जहां पर आने वाले हैं टाइटन और ब्रिटानिया, निफ्टी में ये दो कंपनीज हैं। एफएनओ की बात करें तो एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस, यूपीएल और आईडीएफसी लिमिटेड यहाँ पर नजर रखिएगा। कैम्स यहाँ पर नजर रख सकते हैं क्योंकि बोर्ड की बैठक है जहाँ पर नतीजों के साथ डिविडेंड पर भी विचार किया जाएगा। टीटी के प्रेस्टीज जहाँ पर बोर्ड विचार करेगा शेयर बायबैक के ऊपर। धानुका एग्रीटेक यहाँ पर भी देखिए बायबैक है और संवर्धन मदरसन जहाँ पर बोर्ड की बैठक है और इक्विटी के माध्यम से पूंजी जुटाने पर विचार किया जाएगा। इक्विनॉक्स इंडिया यहाँ पर अगर आप देखें तो इसका नाम पहले इंडिया बुल्स रियल एस्टेट था, यहाँ पर बोर्ड की बैठक है जहाँ पर फंड जुटाने पर विचार किया जाएगा। कैबिनेट और सीसीए की बैठक है शाम को छः बजे, तो यहाँ से क्या आउटकम आता है खास नजर रहेगी। लेकिन ढेर सारे स्टॉक ऐसे हैं जहाँ पर आपको एक्स डिविडेंड एक्स डेट का एडजस्टमेंट आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर खास ध्यान रखिएगा। लिस्ट एक बार आपको बता देता हूँ। मारुति यहाँ पर अगर आप देखें तो एक सौ पच्चीस रुपये का, हालांकि जिस स्टॉक का भाव चल रहा है इसके सबसे ज़्यादा इंपैक्ट नहीं है। डिविस लैब तीस रुपये का है, सिप्ला का तेरह रुपये, कोफोर्ज इंटरिम डिविडेंड उन्नीस रुपये का है, वेदांता में इंटरिम डिविडेंड का एडजस्टमेंट चार रुपये, अजमेरा रियल्टी चार रुपये प्लस डीमर्जर भी है यहाँ पर कुछ, तो फोकस रहेगा। प्राइमरी मार्केट्स में आप देखें तो भरपूर एक्शन है, खासतौर पर अगर आप देखें तो एक्यम्स ड्रग्स यहाँ पर जहाँ पर फाइनल अपडेट आया काफ़ी बढ़िया रिस्पांस मिला है, करीब 63.44 टाइम्स का सब्सक्रिप्शन मिला है और रिटेल कैटेगरी में अगर आप देखें तो तकरीबन 21 गुना इशू बढ़ा है, भरा है। सिगल इंडिया यहाँ पर अगर आप देखें तो अभी पहला ही दिन का रिस्पांस हमारे पास आया, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि इशू में इकसठ परसेंट का सब्सक्रिप्शन है और सबकी नज़रें टिकी हुई हैं ola electric पर, जहाँ पर अगर आप देखें तो आज से लेके IPO खुला रहेगा, 6 अगस्त तक खुला रहेगा। प्राइस बैंड है बहत्तर से छिहत्तर रुपए का, लॉट साइज है एक सौ पचानवे शेयरों का और इशू की साइज अगर आप देखें तो एक छः हज़ार एक सौ पैंतालीस करोड़ है, जिसमें अगर आप देखें तो छः सौ छियालीस करोड़ का ओएफएस है और फ्रेश इशू है करीब करीब साढ़े पाँच हज़ार करोड़ का। तो यहाँ पर फोकस करके चल सकता है। एंकर इन्वेस्टर्स के माध्यम से भी इन्होंने करीब दो हज़ार सात सौ तिरसठ करोड़ रुपए जुटा लिए हैं। अब बात करते हैं कुछ खबरों की, तो ऑटो नंबर्स क्योंकि मंथ एंड था तो आए मारुति सुजुकी, जहां पर आप अनुमान से कम बिक्री के आंकड़े आप देख के चल सकते हैं, जहां पर जुलाई में कुल बिक्री करीब करीब चार परसेंट घटी है। आयशर मोटर्स यहाँ पर भी अगर आप देखें तो आंकड़ों ने थोड़ा सा निराश किया, जहाँ पर वीईसीवी बिक्री जो है यहाँ पर करीब करीब तेरह परसेंट की बढ़त आपको देखने को मिली है। कुल घरेलू बिक्री की बात करें तो चौदह परसेंट की बढ़त यहाँ पर है और एक्सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पर छः परसेंट की गिरावट है। हीरो मोटोकॉर्प अगेन थोड़े से निराशाजनक नंबर्स हैं यहाँ पर। कुल बिक्री की बात करें तो यहाँ पर भी आपको गिरावट देखने को मिली है और जो मोटरसाइकिल बिक्री है वो 3.6 लाख यूनिट से घटकर 3.4 लाख यूनिट्स है। अब बात करते हैं बड़ी खबरों की, तो इन्फोसिस यहाँ पर अगर आप देखें तो भारी भरकम जीएसटी का नोटिस था बत्तीस हज़ार चार सौ तीन करोड़, जिसको कर्नाटक जीएसटी विभाग ने वापस ले लिया है। साथ में अगर आप देखें तो डिजिटल सर्विसेज के लिए इन्होंने कुछ करार भी किए हैं और नेस्ले इंडिया ये स्टॉक भी आप रडार पर रख के चल सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर रेड्डीज के साथ इन्होंने एक जेवी बनाई थी। इस जेवी में जेवी कंपनी के अंदर करीब करीब 706 करोड़ के आसपास का जो है ये निवेश करने वाले, जिसमें नेस्ले की करीब उनचास परसेंट और डॉक्टर रेड्डीज की इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी होगी।
हम्म तो बहुत सारी खबरें हैं, यानी कि बहुत सारा स्टॉक स्पेसिफिक और सेक्टर स्पेसिफिक एक्शन दिखेगा। थैंक यू आशीष पूरी डिटेल के लिए। आइए अब।